अस्सलामुअलैकुम, welcome to Nishi's kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ दानेदार सूजी के हलवे की रेसिपी। आप अगर स्टेप बाय स्टेप मेरे बताए हुए तरीके से सूजी के हलवे बनाएंगे तो आपका हलवा दानेदार होने के साथ साथ बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होगी। तो आइए देख लेते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। एक कप सूजी, एक कप शक्कर, एक तिहाई कप घी, एक टेबलस्पून केवड़ा वाटर, तीन चार इलायची को इस तरह क्रश कर लें और एक पिंच ज़ाफ़रान। ड्राई फ्रूट्स में मैंने लिया है थोड़े से पिस्ता, थोड़े से बादाम, थोड़े से काजू और थोड़ी सी चिरौंजी, एक टेबलस्पून के करीब किशमिश। ड्राई फ्रूट्स की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Nishi's kitchen को और साथ ही बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरे आने वाली लेटेस्ट वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको मिले।
सबसे पहले हलवे के लिए चाशनी तैयार कर लें। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक पॉट और गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है। अब यहाँ पे ऐड कर ले ढाई कप के करीब पानी। एक कप सूजी के हलवे के लिए ढाई कप के करीब पानी। पानी को उसी कप से मेज़र करें जिस कप से आप सूजी लें। और साथ ही ऐड कर ले एक कप शक्कर और ये ज़ाफ़रान, इसे भी यहीं पे ऐड कर ले। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो ऐड करें नहीं तो नहीं। चला दे इसे ताकि शक्कर बहुत अच्छी तरह मेल्ट हो जाए। यहाँ पे ध्यान रहे कि हमें एक तार की या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, बस शक्कर के मेल्ट होते ही गैस का फ्लेम ऑफ कर ले। यहाँ पे आप देख सकते हैं शक्कर पूरी तरह मेल्ट हो चुकी है। तो बस यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ कर ले और इसे कवर कर दे ताकि जब हम इसे सूजी में डालें तो ये गर्म होनी चाहिए। अब यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है और गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है। इसमें ऐड कर ले सूजी, चला दे इसे। यहाँ पे गैस का फ्लेम लो रखें और लो मीडियम फ्लेम पे हमें इसे पाँच से छः मिनट तक लगातार चलाते हुए भून लेना है। दानेदार Suji ka halwa बनाने के लिए आप पहले इसे कुछ देर तक इसी तरह भून लें, फिर इसे घी के साथ बहुत अच्छी तरह भून लें। इससे हलवा दानेदार और खिली-खिली बनकर तैयार होगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं सूजी का टेक्सचर चेंज हो गया है और ये भुन चुकी है। तो बस यहीं पे ऐड कर ले घी, चला दे इसे। ध्यान रहे गैस का फ्लेम लो रखें और लो मीडियम फ्लेम पे हमें इसे लगातार चलाते हुए बहुत अच्छी तरह भून लेना है।
यहाँ पे आप सूजी को चार से पाँच मिनट तक लगातार चलाते हुए घी के साथ भून लें, जब तक कि इसका कलर हल्का चेंज ना हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका कलर हल्का चेंज हो चुका है। तो बस यहीं पे ऐड कर ले चॉप किए हुए ड्राई फ्रूट्स। चला दे इसे ताकि सूजी के साथ ड्राई फ्रूट्स भी थोड़ी भुन जाए। ड्राई फ्रूट्स को मैंने सूजी के साथ बहुत अच्छी तरह भून लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सूजी अच्छी तरह भुन चुकी है। अब इस पॉइंट पे ऐड कर ले चाशनी। चाशनी ऐड करते वक्त पूरा ध्यान रखें, गैस का फ्लेम लो होना चाहिए। चला दे इसे। अब यहाँ पे ऐड कर ले किशमिश, साथ ही ऐड कर ले इलायची पाउडर और ये केवड़ा वाटर, इसे भी यहीं पे ऐड कर ले। चला दे इसे। अब कुछ देर तक इसे इसी तरह चलाते रहे। जैसे ही इसमें उबाल आएगी ये धीरे धीरे थोड़ी थिक हो जाएगी। अब यहाँ पे इसे तीन से चार मिनट तक के लिए कवर कर ले ताकि सूजी बहुत अच्छी तरह फूलकर तैयार हो जाए। अब इसका लीड हटा ले। हम्म, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा हलवा बनकर बिल्कुल तैयार है। तो चलिए अब हम इसे डिश आउट कर लें। दानेदार Suji ka halwa बनकर तैयार है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।